दोस्तों, आज के वीडियो में हम सीखने वाले हैं bharatpe में कैसे loan अप्लाई करते हैं और उस पैसे को अपने बैंक में कैसे ट्रांसफ़र करते हैं। दोस्तों, bharatpe से एक बड़ा loan अमाउंट ले सकते हैं। आप एक हज़ार रुपया से लेकर दस लाख तक का loan यहाँ से ले सकते हैं। तो दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको बिल्कुल लाइव प्रूफ के साथ बिल्कुल लेटेस्ट प्रोसेस में सिखाऊंगा कि इसमें loan कैसे अप्लाई करते हैं, इसमें बैंक अकाउंट कैसे ऐड करेंगे और उस पैसे को अपने बैंक में कैसे ट्रांसफ़र करेंगे। तो दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले आपको bharatpe एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा। इसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और comment सेक्शन दोनों जगह दे दिया हूँ। आप उस पर क्लिक करके एप्लीकेशन को डाउनलोड करेंगे, उसके बाद ओपन करेंगे। ओपन करेंगे तो इसको परमिशन देना होगा, तो यहाँ अलाउ पर क्लिक करेंगे। उसके बाद गेट स्टार्टेड पर क्लिक करेंगे। उसके बाद इनका टर्म एंड कंडीशन आता है, इसको एक्सेप्ट करेंगे। उसके बाद एक्सेप्ट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद फिर से हमें परमिशन देना होगा, तो यहाँ पे अलाउ करेंगे। उसके बाद इसमें हमें मोबाइल नंबर से रजिस्टर करना होगा, तो यहाँ पे आपका सिम आ जाएगा, जस्ट इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा। ओटीपी ऑटोमेटिक भी ले लेता है, अगर ऑटोमेटिक नहीं लेता है तो आप यहाँ पे मैनुअली डाल सकते हैं, लेकिन यहाँ पे ओटीपी ऑटोमेटिक ही ले लिया। तो यहाँ पे जब इसमें ऑटोमेटिक ओटीपी ले लेता है, उसके बाद कुछ इस तरीके का ऑप्शन आएगा। जस्ट इसको यहाँ से कट करेंगे। आप जैसे ही इसको कट कर देंगे तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले ही हमें इसमें केवाईसी करना होता है अपने आधार कार्ड से। तो जस्ट यहाँ कंप्लीट नाउ पर क्लिक करेंगे। उसके बाद इसमें हमें पहले कुछ डिटेल देना होगा। तो सबसे पहले यहाँ पे बिजनेस का नेम देंगे। यहाँ बिजनेस कैटेगरी पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे कि आप किस तरीके का बिजनेस करते हैं। उसके बाद यहाँ पे सब बिजनेस कैटेगरी हमें सिलेक्ट करना होगा, तो यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पे मंथली इनकम पूछेगा आपका कितना इनकम है, तो यहाँ पे इनकम भरेंगे। उसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। आप कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं तो इसमें हमें अपना एड्रेस ऐड करना होगा, तो जस्ट यहाँ ऐड ए न्यू एड्रेस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे हमें पूरा एड्रेस देना होगा। तो सबसे पहले यहाँ पे शॉप सेलेक्ट करेंगे, शॉप है ऑफिस है तो यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे pin code number, state, city, address line one में अपना एड्रेस डालेंगे, एड्रेस लाइन टू में पूरा एड्रेस, उसके बाद एरिया डालेंगे। उसके बाद कंफर्म एड्रेस पर क्लिक करेंगे। कंफर्म एड्रेस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे लोकेशन भी ले लेगा। जस्ट इसको कंटिन्यू करेंगे।
अब कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमें अपना बैंक अकाउंट ऐड करना होगा। तो जिस भी बैंक में ये loan का पैसा लेना चाहते हैं उसी बैंक को यहाँ पे ऐड करेंगे। तो यहाँ add a new bank account पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे देखेंगे आपका अकाउंट किस बैंक में है। यहाँ मोर बैंक पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे सभी बैंक का नाम आ जाएगा। तो जैसे मान लीजिए कि मैं यहाँ पे State Bank of India select करता हूँ। उसके बाद आप अपने बैंक का यहाँ पे आईएफएससी कोड डालेंगे, यहाँ पे अकाउंट नंबर डालेंगे, उसी अकाउंट नंबर को यहाँ दोबारा डालेंगे। उसके बाद यहाँ पे पैन कार्ड नंबर डालेंगे। अगर आपके पास जीएसटी नंबर है वो भी दे सकते हैं। तो यहाँ पे मैं पैन कार्ड नंबर ही डालूंगा। उसके बाद टर्म को एक्सेप्ट करेंगे और कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। अब कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो आपके नंबर पर एक ओटीपी आएगा। ओटीपी को यहाँ पे डालेंगे, उसके बाद वेरीफाई पर क्लिक करेंगे। अब जैसे ही वेरीफाई पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे हमें अपने आधार कार्ड का डिटेल देना होगा। तो जस्ट यहाँ ऐड आधार पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आप अपना आधार कार्ड नंबर डालेंगे, ये वाला कैप्चा यहाँ पे डालेंगे और सबमिट पर क्लिक करेंगे। अब जैसे ही सबमिट करते हैं तो आपके आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी आएगा। ओटीपी को यहाँ पे डालेंगे, उसके बाद इस पर क्लिक करेंगे। अब जैसे उस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे हमसे छः अंक का कोड मांगेगा। तो अगर आप डिजी लॉकर में पहले अकाउंट बना चुके हैं तो आपके पास कोड होगा, तो कोड यहाँ पे डालेंगे। अगर आपके पास कोड नहीं है तो कोई भी नंबर छः अंक का यहाँ पे टाइप करेंगे, उसके बाद इस पर क्लिक करेंगे। अब जैसे उस पर क्लिक करेंगे तो इसको हमें परमिशन देना होगा, तो इसको अलाउ करेंगे ताकि ये हमारे आधार कार्ड का सभी डिटेल ले सकें। उसके बाद यहाँ पे हमारा केवाईसी सक्सेसफुल कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद आप आ जाएंगे भारत एप्लीकेशन के होम स्क्रीन पर। अब जब आप इसके होम स्क्रीन पे आएंगे तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा और यहीं से loan अप्लाई किया जाता है। loan अप्लाई करने के लिए यहाँ पर देखिए भारत पे इजी loan का ऑप्शन आएगा, आप यहाँ से भी अप्लाई कर सकते हैं और यहाँ loan वाले सेक्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे भी ऑप्शन आ जाएगा loan अप्लाई करने के लिए। यहाँ पर देखिए बताया जाता है कि आप यहाँ से 10 लाख तक का loan ले सकते हैं और यहाँ पे सभी डिटेल देख सकते हैं। तो यहाँ से loan अप्लाई करने के लिए यहाँ गेट loan पर क्लिक करेंगे। उसके बाद इसको फिर से हमें परमिशन देना होगा, तो यहाँ I agree पर क्लिक करेंगे और इसको परमिशन देंगे। जब आप इसको परमिशन दे देते हैं तो फिर से यही ऑप्शन आएगा। फिर से यहाँ गेट loan पर क्लिक करेंगे, उस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे हमें कुछ डिटेल देना होगा, तो यहाँ पे आप अपना पैन कार्ड नंबर डालेंगे, यहाँ पे आप अपने ऑफिस का पिन कोड नंबर डालेंगे। उसके बाद चेक loan एलिजिबिलिटी पर क्लिक करेंगे।
अब जैसे उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमें फिर से केवाईसी करना होगा। तो सबसे पहले बैंक अकाउंट ऐड करना होगा। तो हम इसमें पहले ही बैंक अकाउंट ऐड कर चुके हैं। उसके बाद पैन कार्ड नंबर यहाँ पे शो करेगा। उसके बाद यहाँ पे पैन कार्ड का फ़ोटो अपलोड करना होगा। तो यहाँ पे पैन कार्ड का फ़ोटो अपलोड करेंगे, आधार कार्ड का भी डिटेल देंगे और एक सेल्फी अपलोड करेंगे। तो चलिए इसको मैं लाइव प्रूफ करता हूँ। तो यहाँ ऐड पैन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे अपलोड का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करेंगे और आप अपने गैलरी से आप अपने पैन कार्ड का फ़ोटो अपलोड करेंगे। उसके बाद यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा आप अपने आधार कार्ड का डिटेल देने के लिए। तो यहाँ रीसबमिट आधार पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे ऑथेंटिकेट आधार पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आप अपना आधार कार्ड नंबर डालेंगे, ये कैप्चा यहाँ पे डालेंगे। उसके बाद नेक्स्ट। उसके बाद आपके आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी यहाँ पे डालेंगे। उसके बाद कंटिन्यू। उसके बाद फिर से इसको हमें परमिशन देना होगा तो यहाँ अलाउ करेंगे। उसके बाद इसमें हमें एक सेल्फी अपलोड करना होता है तो यहाँ पे कैमरा ओपन हो जाएगा। यहाँ पे एक सेल्फी अपलोड करेंगे। अब जैसे ही सेल्फी अपलोड कर देते हैं तो यहाँ पर देखिए सक्सेसफुल हमारा लिमिट अप्रूव हो गया है। यहाँ पे देखिए कॉन्ग्रेचुलेसन का मैसेज आ गया है और मैं जिनका loan अप्लाई कर रहा हूँ उनके लिए पाँच हज़ार का loan अप्रूव हुआ है। तो यहाँ पे जब भी आप loan अप्लाई करते हैं तो हो सकता है कि किसी का इससे ज़्यादा और किसी का इससे कम भी हो सकता है, क्योंकि ये आपके सिविल स्कोर पे डिपेंड करता है। तो मैं जिनका loan अप्लाई कर रहा हूँ उनका सिविल स्कोर काफ़ी डाउन है, तब भी यहाँ पे पाँच हज़ार का loan अप्रूव हुआ है। इसको बैंक में लेने के लिए अब हमें इसमें ई मैंडेट कंप्लीट करना होगा। तो इसके लिए यहाँ क्लेम नाउ पर क्लिक करेंगे। उसके बाद इसमें हमें ई मैंडेट करना होगा। ई मैंडेट का मतलब होता है कि इसमें हम अपना बैंक अकाउंट ऐड कर देंगे और जो भी हम loan लिए हैं उसका ईएमआई का जो पैसा होगा वो हमारे इसी बैंक से कटेगा। तो इसमें एक बैंक अकाउंट ऐड करना होगा। तो जस्ट यहाँ रजिस्टर नाउ पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे हमसे पूछेगा कि आप ई मैंडेट नेट बैंकिंग से करेंगे या फिर डेबिट कार्ड से, आप दोनों से कर सकते हैं। चलिए यहाँ पे मैं नेट बैंकिंग से कर देता हूँ क्योंकि इससे काफ़ी ईजी होता है। तो जस्ट यहाँ सबमिट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आप अपने नेट बैंकिंग का यूजर आईडी यहाँ पे पासवर्ड डालेंगे और लॉगिन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके बैंक में जो मोबाइल नंबर रजिस्टर होगा उस पर एक ओटीपी आएगा। ओटीपी ऑटोमेटिक ही ले लेता है। तो यहाँ पे आपका ई मैंडेट सक्सेसफुल कंप्लीट हो जाएगा।
अब जैसे ही ये मैंडेट कंप्लीट करते हैं तो यहाँ पर देखिए सक्सेसफुल हमारा loan अप्रूव हो गया। और उसके बाद अब आप चाहें तो इसको आप अपने बैंक में भी ले सकते हैं। अभी फ़िलहाल ये फ़ोन पे के एप्लीकेशन में ही शो कर रहा है। आप यहाँ से मोबाइल रिचार्ज, डिश रिचार्ज और भी जितना भी ज़रूरी काम होता है क्यूआर कोड स्कैन करके पेमेंट करना, तो ये सभी काम यहाँ से भी कर सकते हैं। यहीं पे इनका क्रेडिट कार्ड भी मिलता है साथ के साथ। आप इस क्रेडिट कार्ड के माध्यम से इस पैसे को यूज कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो इस पैसे को अपने बैंक में भी ले सकते हैं। तो दोस्तों ये तरीका है, आप इस तरीके से फ़ोन पे में loan अप्लाई कर सकते हैं और उसे आप यूज कर सकते हैं।